Hello friends, welcome to GK World YouTube channel आज हम आपके लिए लेके आए बेटा SST CGL के प्रिवियस येर के पेपर और प्रिवियस येर पेपर क्यों इंपोर्डेट होते हैं मैं आपको एक सिकन में बताता हूँ जैसा कि आप जानते हैं बेटा कि हर साल नए कोश्चन बनते हैं लेकिन साथ ही कुछ पूराने कोश्चन भी उसमें डाल दिये जाते हैं और साथ ही हम देखते हैं कि बहुत सारे स्टेटिक GK के कोश्चन पूछे जाते हैं तो आपको इसी YouTube चैनल पे हमारे टेलिग्राम चैनल को जब आप जॉइन करेंगे पीडिया फाइल लेने के लिए बैटा हमारे YouTube चैनल को सब्स्राइब करेंगे और जैसे आपको टेलिग्राम का लिंग मिलेगा तुरण जॉइन कर लेंगे तो आपको इस्टेटिक GK के पूरे वीडियो मिल जाएंगे जो कि आपको एक जाम में बहुत ही यल्प करेंगे तो आपको हम प्रिवेस येर के पेपर के साथ साथ यह भी बताची चलेंगे कि कौन से से सेक्षन से ज़्यादा कोश्चन पूछे जाते हैं तो इसमें देखते हैं सबसे पहले कि कौन सा पेपर है तो यह है 13-8-2021 का पेपर और यह आप्टर्नोंचिप्ट का है जो कि 12 से एक बज़े पेपर हुआ था तो चलिए पहले कोश्चन से देखते हैं आज का तो हमारा पहला कोश्चन कौन सा है निम्रिकित में से किसने लंदन में सर विलियम हटकरजन वाईली की हत्या की थी सुपदेव थापर ने सूर सेन ने मदलाल धिंगरा ने या खुदी रामबोस ने तो इसका सही उत्तर होगा मदलाल धिंगरा ने किया था अब अब अदलाल धिंगरा ने इनको क्यों आ रहा चारण कारियालह कहा इस्तित हैं? श्री नगर में, मुंबबई में, पटना में या बैंगलोरू में तो इसका कहाँ पहे है मुंबई में इसका ARIGALI BANG का कार्ण कारियालह इस्तित हैं भारत ने निम्कित में से किस देश के साथ फरवरी दो हजार 21 में लालंदर यानि सतूत बांध के निर्मार के लिए एक समझोते पर हस्ताचर किये थे ब्राजिल के साथ जापान के साथ ऑस्टेलिया के साथ या अफगानिस्तान के साथ तो हमारा यह समझोता हुआ है अफगानिस्तान के साथ हम वहां पर ऐसे और तीन बांधों का निर्म जिसमें से एक सतूत भी है निम्लिकित में से किस वर्स में बाबर द्वारा मुगल सामराज की अस्थापना की गई थी तो यह देखिए रिपीटेड कोश्चन है आप बोलेंगे रिपीटेड कोश्चन कैसे अभी आपको बता दो पहले एंसर बता दो 1526 1578 1699 1634 तो इसका सहु युद्य जो कि 1526 में हुआ था किसके बीच में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में यही से मुगलों की सूरात हुई तो इब्राहिम लोदी के बीच में और यह दूसरी या तीसरी बार अलग-अलग तरी से के घुमा के सवाल पूछा जा चुका है मैसूर पहले इसका निवास अस्थान था किसका चंदेलों का पलास का बुंदेला का या वोडियार्स का तो इसका सहुत्तर क्या होगा वोडियार्स वंस का था एक छोटे से बालब को, टूथ पेस्ट बनाने के लिए निम्लिखित में से किसका उप्योग नहीं किया जाता है, नहीं पूछ रहें ध्यान दिजिएगा, इल्मूनियम आकसाइड, सिलिका, चूना पत्थर या गैलेना, तो इसका सही उत्तर होगा, गैलेना का उप्योग नह निम्लिखित व्यक्तियों में से किसे बागतायानी के ब्रिटिस एकाडमी और फिल्म एंड टेलिविजन आर्थ ब्रेक्थू इनिसियेटिव में ब्रांड अंबेश्टर के रूप में घोसित किया गया था, अजय देवगन को, एयार रहमान को, कुलदीप हांडू को, या आज़वय अच्छे कुमार को, तो इसका इंगा क्या होगा संगीत कार है हमारे अ-जय और रहमान, उनी को इसका, राइदम्डव एश्टर गोसित किया गया था, निम्लिखीत में से, किस राज में रोवा वन्य जीव, अभयारत इस्थी थे, हर साल वन्य जीव अभ्यारत स गुआ किया होगा इसका सयुक्तर का ठिपुरा कहां पे है रोव अमिन्मी पूरिया hearing कि निम्लidänी कित में से किस खेल से संबंधिंथ है। से गोलिका पूर्नें से सिस्का सयुक्तर होगा से संबंधित हैं रुइया कोलल्ड कुपूर से itudians ने स्नदेर्टक कर दोद Katika मिजोरम ने दिसंबर 2020 में निमलिखित में से किस बीमारी से लड़ने के लिए लव ब्रिगेड योजना सुरू की थी HIV AIDS से गोनोरिया से क्लाइमाइडिया से सिफलिस से तो इसका से उत्तर क्या होगा जन्वरी 2021 में SBI Cars and Payment Services Limited के कारेकारी अधिकारी निमलिखित में से किसे प्रबंध निदेशक और प्रमुक के रूप में निउप किया गया था स्वामी नाथन जानकी रमन को, राम मोहन राव अमारा को, रजनीष कुमार को या सुनी कुमार्तिवारी को तिसका सही उत्तर होगा राम मोहन राव अमारा जी को इसका प्रबंध निदेशक निउप किया गया है पट्चित्र कला का रूप हिंदू पौराणी कथाओं में किस भगवान को समर्पित है भगवान सिव को, भगवान गरेश को, भगवान ब्रम्हा को या भगवान जगनात उत्रिसा से पर हुगा भगवान जगनात को पट्चित्र कता कहां पर पाई जाती है आप देखेंगे ओडिशा से सुरू होके नीचे पूरे साउथ वाल एरिया में भगवान जगनात की पट्ट चित्र कता आपको देखने को मिलेगी पौराणी कतायन की मिलेगी। दिसंबर 2020 में ब्राड कास्टिंग यूनियन निमलिकित व्यक्तियों में से किसे एसिया प्रसांत के उपाध्यचि के रूप में चुना गया था। हेमंद पांडे को, राकेश मुहन को, सस्य सेकर वेंपति को या बीना अगरवाल को तो इसका सहियुक्तर क्या होगा सस्य सेकर संब्रत को इसके लिए सुना गया था। निमलिकित में से किस मंदिर में आपको गोपुरम मिलेंगी। भाबतार्णी मंदिर दच्छिडेस्वर, दिलवाडा मंदिर माउंट आबू, सिउ मंदिर चिदंबरं, स्वण मंदिर अम्रिश्वर। निमलिकित में से किस ने रंग भूमीद एरीना हाफ लाइफ उपन्यास लिखा था? अबिंद्रनाथ टैगोर, मुंसी प्रेम चंद, रविंद्रनाथ टैगोर या महात्मा गांधी तो इसका सयुक्तर होगा मुंसी प्रेम चंद ने इसको लिखा था रंगवों दा एरेना आफ लाइ लक्ष सेन निम्लिखित में से किस खेल से संबंदे थे लॉन टेनिस, टेबल टेनिस, बास्केट बॉल या बैडमिंटन तो इसका सयुक्तर क्या होगा बैडमिंटन अभी यंगेज में हैं और उबरते होगे खिलाडी हैं लच्छ सेन जन्वरी में राष्टी स्वास प्राजिकरन द्वारा बीमा यूजना आयुसमान भारत 2001 के सनिम्लिखित में से किसे स्वास के मुख्य कारिकारी के रूप में नियूक्त किया गया था आर्या सर्मा जी को राम मुहन राव अमारा को संजीव कुमार को या अनिलादा को तो इसके लिए आर्या सर्मा को मुख्य कारिकारी नियूक्त किया गया है वीर सुरेंदर साहि किस अस्थान के रहने वाले स्वतंतरता सेनानी थे जहां पानी को उत्थान दौरा भूम की ढलान के खिलाब बहने के लिए मजबूर किया जाता है गाहलाता है वाड बंदी सिस्टम, फ्लो चैनल, लिप्ट चैनल या ग्राउंड वाटर टेबल तो इसका सही उत्तर होगा लिप्ट चैनल, लिप्ट का मतलब उठाना ठीक है तो इसलिए ढलान के विप्रित उठाके उसको बहाया जाता पानी को भारत के समिधान के निमलिखित अनुचेटों में से कौन सा अनुचेट कहता है कि भारत का एक उपराष्ट पती होगा दाब का मान प्राप्ट करने के लिए आप द्रव में प्रणोद को किस प्रकार विभाजित करते हैं छेत्र के हिसाब से, घनत्य के हिसाब से, द्रभ्यमान के हिसाब से या वल्यूम के हिसाब से, तो हम इसको कैसे प्रनोध को छेत्र के हिसाब से विभाजित करते हैं, उसका एरिया देखते हैं, निमलिकित में से कौन सा होमियोपैथी के संस्थापक थे, रॉबर्ट कोच, विपोर्ट जैसे आवेक से उत्पन लोच दार्व को क्या कहा जाता है लोच सोभ़ाऊं प्रांती स्वाइपता फिस प्रैवातली और केंद्र थी प्रणतों scriptures कुष सभाशनبة भुद्हाइं के विद्वेद Какuse सपिक्तियों के वितरण का भी प्राउधान किया भारती परसद अधनियम 1909 भारत सरकार अधनियम 1935 भारत सरकार अधनियम 1929 और भारत सरकार अधनियम 1889 तो किसमे किया था तो भारत सरकार अधनियम 1935 में इसको शुरुवात की गई थी ताकि केंद्रों प्रांतों के भी विदाही सकतियों का वितरन किया दा सके तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि काफी अच्छे लेवल के कोश्चन आते हैं तो हम आपको धेर सारे कोश्चन के ऐसे प्रैक्टिस कराएंगे आपको बस करना एक काम है कि आप तुरण जीके वर्ल्ड का यूट्रूब चैनल जॉइन करिए और नीचे आप जाएंगे तो आपको एक टेल आपको नीवान